हे दोस्तों, कैसे हो आप सब। तो अभी जो है हम ट्रिपल आर का जो है ट्रेलर का रिव्यू करेंगे और मेरा थॉट क्या है वो बोलेंगे। उससे पहले मैं ट्रेलर के लिए एक ही चीज़ ज़रूर करना चाहूँगा। यार सुपर्ब था यार, मतलब जितना ट्रेलर में विजुअल्स देखने को मिलते हैं, स्टनिंग, सुपर्ब, मतलब बोल सकते हो ना गूज बम्स वाला था। यह सबसे पहले तो जो मतलब एनटीआर का एंट्री होता है और जो सीन देखने को मिलता है कि वो जो है टाइगर के साथ मतलब रेस करते हैं, टाइगर रोर करता है, टाइगर जो है दहाड़ता है, उसके बाद जो मतलब एनटीआर दहाड़ता है तो वहाँ टाइगर भी मतलब चाय कम लगता है भाई, मतलब चीनी कम लगता है, इस प्रकार का फीलिंग होता है। उसके बाद जब रामचरण का एंट्री वाला सीन होता है कि हाँ लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जो बैरिकेड लगा हुआ है उसको हिला रहे हैं, सब पुलिस को मतलब स्टेशन को मतलब घेरे हुए हैं, जैसे ही रामचरण का एंट्री सीन दिखाता है, पाँव पड़ता है, सभी पीछे हट जाते हैं। मतलब इससे दिखाता है कि रामचरण का या तो बोल सकते हो कि हद से ज़्यादा लोग रिस्पेक्ट करते हैं या बहुत ज़्यादा सख्त ऑफिसर है, चाहे जो अपना मतलब जो ड्यूटी है उसको बहुत वफादारी से निभाता है। तो रामचरण जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर होने वाला है और ब्रिटिशर के तरफ से भाई पुलिस ऑफिसर है। उसके बाद जो सीन सब होता है, जो विलेन का एंट्री होता है, जो मतलब वो सीन जो दिखाता है कि बाइक पर कुछ, गाड़ी पे जो कुछ गिरा और विलेन उछलता है और बंदूक पकड़ता है, जो माइक्रोस्कोप लगा रहता है वो वाला, वो विलेन का दिखाता है कि वो कितना पावरफुल है यार, जिस प्रकार से उसको दिखाया गया और जो बीजीएम दिया गया है। वैसे एस एस राजामौली का जितना भी मूवी मैं देखा हूँ आज तक, छत्रपति हो गया, उसके बाद जो है मक्खी हो गया, उसका विक्रमार्कुडु हो गया, बाहुबली हो गया, जिसमें विलेन जो होता है बहुत स्ट्रांग होता है। तो इसमें भी जो है विलेन को बहुत स्ट्रांग जो है छत्र एस एस राजामौली जो है दिखाने वाले और लग भी रहा है। तभी तो दो हीरो भाई, राम और भीम, मतलब रामचरण और जो है एनटीआर दोनों मिलके लड़ेंगे विलेन से। तो काफ़ी पावरफुल विलेन को रखा गया, जो स्पेशली जब वो दोनों का दोस्ती है थ्रू आउट the trailer काफ़ी अच्छी तरीके से दिखाया गया, किस प्रकार से वो दोनों मिलते हैं, फिर दोनों में इमोशनल सीन, भाई मतलब बहुत ज़्यादा इमोशनल सीन है इसमें देखने को जो मिलता है। जब एनटीआर का आप देखोगे तो आंसू आ जाता है उनका, जब आलिया भट्ट से मिल के वापस लौटा है वो वाला सीन, या फिर जब अरेस्ट करने जाता है, मतलब अरेस्ट जिस टाइम रामचरण करता है उस टाइम जो शौक देखने को मिलता है, बोलता है कि मैं तुमको अरेस्ट करता हूँ ब्रिटिशर्स के खिलाफ जो है विरोध करने के, उस टाइम वाला जो शॉकिंग सीन होता है वो सब, या फिर जब उसका ट्रांसफॉर्मेशन होता है रामचरण का, काफ़ी अच्छा है। और सबसे खतरनाक सीन मेरे को वो वाला लगा जब फाइनली जो है रामचरण का एंट्री होता है, मतलब बोल सकते हैं भगवान राम के रूप में यार, पूरा एकदम वैसे ही लग रहा था। जो मतलब उसका कॉस्ट्यूम था, जो मेकअप, जो आर्चरी लिया हुआ था, जो मतलब बाण तीर ये सब जो लिया हुआ था, जो वो वो वाला सीन जो पूरा मेरे को भगवान राम का याद दिला रहा था कि वो ऐसा लग रहा है यार। वहाँ पे जो फाइट सीन्स होता है जो देखने को मिलता है, रामचरण का फाइट सीन तो लाजवाब देखने को लगता है थ्रू आउट द मतलब वो जो सीन दिखाता है उसमें काफ़ी जानदार। वही सीन जो है इससे कुछ मतलब आठ नौ महीने पहले जो है यूट्यूब पे डाला गया था कि रामचरण आर्चरी चढ़ाने का प्रैक्टिस कर रहा है, वही सीन इसमें दिखाया गया है ट्रेलर में, वही वाला सीन मेरे को जहाँ लग रहा है। और उसके बाद जो मतलब एन टी आर का जो फाइट होता है, एन टी आर उसी टाइम दोनों एक साथ मिलकर जो फाइट करते हैं, एन टी आर मारता है फिर बाइक को एक गुस्सा मारता है, बाइक उड़ जाता है। <laughs> वैसे वो वाला सीन जो मेरे कुछ ओवर द टॉप लगा, मतलब इलॉजिकल लगा। लेकिन फिर भी आप जितना भी राजमौली का मूवी उठा लो, बाहुबली, मक्खी, मतलब जो भी यार विक्रमार्कुडु, बहुत सारे मूवी जो है आपको उनका फाइट सीन जो है ओवर द टॉप चाहे इलॉजिकल लगेगा, लेकिन जब आप मूवी देखोगे ना तो जिस प्रकार से वो वर्ल्ड क्रिएट करते हैं सिनेमा में कि आपको जितना देर आप मूवी देखोगे या टू एंड हाफ आवर या तीन घंटा जितना देर आप देखो, आप जो उसको एकदम मान लोगे कि हाँ ये सच में हो रहा है, और वहाँ पे आपका माइंड जो है काम करना बंद कर जाएगा, पूरे तरीके से आप उसमें घुस जाओगे। तो राजमौली का जो डायरेक्शन है, स्टोरी टेलिंग का स्टाइल है, वो बोल सकते हो जादू है, वो आपको लॉजिक वाला चीज़ ही भुला देगा। वो जो ट्रेलर देख के ऐसा लग भी रहा है कि ट्रेलर जो है काफ़ी जानदार है। तो मेरे को जो है ट्रेलर में सभी चीज़ अच्छा लगा। और जो बीजीएम था एम एम कीरवानी गारू का, सबसे पहले तो एंट्री सीन जो होता है जूनियर एन टी आर का, उसमें जो है आपको मतलब जो होता है ना कि मतलब जो आदिवासी होता है उसको रिप्रेजेंट करने वाला जो बीजीएम सुनने को मिलता है, और डुक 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 वाला वो सब वो सब मतलब बीजीएम, या फिर जब फाइट सीन होता है वो वाला, चाहे विलेन का एंट्री वाला, या फिर जो क्लाइमेक्स में जो फाइट सीन होता है जो ट्रेलर का, वो सब देखने से लगता है कि बीजीएम जो है एम एम किरवानी गारू जो है बहुत जानदार दिया। बीजीएम जो है गूज बम्स देता है, जो मतलब जो विजुअल स्टेट देखने को मिलते हैं, सिनेमैटिक जो ग्राफिक्स होता है, तो सिनेमैटोग्राफिक देखने के बाद जो आपको मतलब महसूस होता है ना, बीजीएम दोनों जब मिक्स हो जाता है, साथ में आता है, तो आपको गूज बम्स लगता है। ऐसे लगता है कि भाई क्या बीस्ट सीन देख रहे हैं, क्या मतलब इंट्रीगिंग इंटेंसिव सीन देख रहे हैं, साथ में बीजीएम ऐसा रहता है, तो काफ़ी जानदार है। राजामौली का डायरेक्शन भाई one of the best director of India नहीं बोल सकते, वो बोल सकते वर्ल्ड का है भाई। जिस प्रकार से मूवी बनाते हैं एवरी फ्रेम में भाई उनका देखो जो भी फ्रेम, अब फाइट वाला, इमोशन वाला, एवरीथिंग उनका फ्रेम जो है काफ़ी जानदार देखने को लग रहा है। उनका डायरेक्शन, उनका मतलब vision, everything was a super. Alia Bhatt का जो इसमें दो तीन ग्लिम्स दिखाया गया है तो काफ़ी जानदार लग रही है। उनका रोल जो है लगभग सोलह मिनट का है, फिर भी बहुत जानदार है, क्योंकि अगर आप बहुत सारा मूवी देख लो कि कुछ किसी एक्टर का एक सीन जो है ना बहुत इम्पैक्टफुल होता है, चाहे चाहे अजय देवगन का भी आठ ही मिनट का है, बट जो उनका छोटा सा सीन दिखाता है उसमें भी काफ़ी इम्पैक्टफुल लगते हैं। वो उनका जो एक डायलॉग डिलीवरी होता है कि औजार जो है खुद अपना मतलब ढूंढते हुआ जाए, कुछ समथिंग ऐसा ही डायलॉग रहता है, वो वाला जो है काफ़ी जानदार लगता है। और जो बोल रहा था कि कुछ एक सीन्स भी जो होता है ना, जो मूवी को इफेक्टिव बनाते जब बहुत अच्छा बना, शोले का ही ले लो, कितने आदमी थे वाला, ये सब डायलॉग जो आज तक लोगों को याद है, वो सब सीन सब। तो मूवी का जो स्टोरी में जो जो असर है वो टाइमिंग से नहीं होता है और उस सीन से होता है, चाहे जो जितना इम्पैक्टफुल होता है, चाहे दो मिनट का हो या दस मिनट का हो या एक घंटा का हो, इंपॉर्टेंट होता है कि उसका इम्पैक्ट कितना पड़ता है स्टोरी टेलिंग टेलिंग पे और मूवी पे। तो उनका जो दोनों का रोल होने वाला है, अजय देवगन का चाहे आलिया भट्ट का हो, जो बहुत इम्पैक्टफुल होने वाला है according to S S Rajamouli sir और अजय देवगन और आलिया भट्ट जिसको बोल लो। तो ये जो है एकदम विजुअल ट्रीट, साउंड इफेक्ट जानदार। और डबिंग का बात बोलूँ तो जो तेलुगु डबिंग तेलुगु है उसमें तो जूनियर एन टी आर का राजा इसका क्या बोलते हैं रामचरण का वॉइस तो जानदार है, सभी जानते हैं, बट हिंदी में भी जो जूनियर एन टी आर का डबिंग है लाजवाब है। मेरे को कहीं से नहीं लगा कि उनका जो हिंदी मतलब तेलुगु टच आ रहा है, कहीं पर भी नहीं। उससे मैंने मैंने उससे पहले उनको जो है शक्ति उसमें जो है उनको हिंदी बोलते देखा था या फिर एक दो जगह बोलते सुना था। आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रहा था उसमें कुछ हिंदी बोल रहे थे तो टूटा फूटा हिंदी बोलते हैं, बट जो डबिंग की है वो काफ़ी जानदार है। उसके बाद उन्होंने कन्नड़ा में खुद से डब किया है ये जूनियर एन टी आर ने और रामचरण ने भी, और तमिल में भी उन्होंने खुद मतलब डबिंग किया है। तो मतलब चार भाषा में इन्होंने खुद डबिंग किया। जो मैं वॉइस सुन रहा था तमिल, कन्नड़ा, ये सब का, मलयालम में कोई और बंदा दिया है, लेकिन ये चार लैंग्वेज में जो मेरे को जहाँ तक लग रहा था कि उन्होंने खुद डबिंग किया, तो डबिंग जो है काफ़ी अच्छा लग रहा है उनका। हिंदी में रामचरण का जो थोड़ा सा टान आ रहा था हिंदी में, तेलुगु वाला बट काफ़ी इंप्रेसिव था यार, फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहे हैं तो वो काफ़ी अच्छा मेरे को लगा उनका जो डबिंग था। ओवरऑल जो है ट्रेलर ट्रेलर जो है गूजबम्स देने वाला है, मास्टरपीस होने वाला है। ये तो नहीं बोलूँगा कि हाँ बाहुबली से मतलब ब्लॉकबस्टर बाहुबली से ओवर बहुत आगे निकल जाएगा, चाहे बाहुबली को पीछे छोड़ देगा, मैं ऐसा नहीं बोल सकता यार, क्योंकि बाहुबली के लिए एक माहौल बना था, ईच ऑडियंस मतलब सब में क्यूरियोसिटी बन गया था कि कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, चाहे और बहुत सारा रीजन्स था उसका, उतना मतलब वाइड स्प्रेड हुआ था, मेकिंग्स भी वैसा था, मूवी वैसा था जो लोगों को काफ़ी मतलब इंटरेस्टिंग लगा था। इसमें जो अभी देख रहा हूँ आसपास माहौल वैसा जो है माहौल नहीं है जो बाहुबली का माहौल था उस टाइम, वैसा माहौल अभी मैं आसपास कहीं नहीं देख रहा हूँ, ना किसी दोस्त के बीच में जाता हूँ चर्चा होता है वो सब कुछ नहीं। हाँ बोलता है कि उनका जो है आ रहा है एस एस राजामौली का, बोलता है बाहुबली डायरेक्टर का आ रहा है, एस एस राजामौली का नहीं। अब देखोगे सिर्फ तेलुगु वाला में बोल रहा है कि एस एस राजामौली का डायरेक्टर, लेकिन और अदर्स में देखोगे तो मेकर डायरेक्टर ऑफ बोल रहा है कि बाहुबली।
मतलब बाहुबली को लेके जो है अदर्स लैंग्वेज में जिसको प्रचार किया जा रहा है, क्रेडिट मतलब क्रेडिट लेने का कोशिश कर रहा है जो मतलब अदर लैंग्वेज वाला है, बट तेलुगु वाला नहीं। ऐसे राजा मौली खुद बोले कि मैं अपना पिछला काम का जो है कुछ फ़ायदा नहीं उठाना चाहता हूँ, तेलुगु में ऐसा देखने को नहीं मिलता है, बट अदर लैंग्वेज में जो है उनको लिखा जा रहा है वहाँ पे फ्रॉम डायरेक्टर ऑफ बाहुबली। तो ये जो है मतलब ट्रिपल आर जो है उस वाइड तक जाएगा कि नहीं, ये तो रिलीज़ के बाद पता चलेगा कि बाहुबली को जो है बीट कर पाएगा कि नहीं। लेकिन अभी जो है रिसेंट टाइम में मैं वैसा वर्ड ऑफ माउथ जो है किसी के मुंह से सुन नहीं रहा हूँ कि हाँ वो उतना है, उतना चर्चा है किसी का। बाहुबली के टाइम जहाँ जाओ, कपिल शर्मा शो, आम आदमी से बात करो, किसी से बात करो, सब पे था। लेकिन ट्रिपल आर के क्षेत्र में देख रहा हूँ जो मीडिया से जुड़े लोग हैं, चाहे जो मूवी से इंटरेस्टेड है, या बहुत सारे लोग जो मूवी देखना पसंद करते हैं, जो जाते हैं रेगुलर देखते हैं, उन लोगों के मुँह से सुन रहा हूँ। जो उस प्रकार का जो बाहुबली के टाइम था कि नॉर्मल आदमी भी पूछता था कि कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, चाहे बहुत सारा रीज़न था कि जो है अमरेंद्र, क्या रीज़न था कि जो है कटप्पा ने मारा उसको बाहुबली का, क्या बात था, क्या स्टोरी था, बहुत सारा मतलब उस टाइम कहानी बना था। वैसा सिचुएशन अभी जो है ट्रिपल आर को लेके नहीं है, है हाइप है बहुत है, लेकिन जो जो है मूवी से लवर है, चाहे जो मतलब मीडिया मतलब यूट्यूब पे चलाते हैं, चाहे जो रिव्यू सुनते हैं, या फिर जो थोड़ा मोड़ा मूवी देखने जाते हैं रोज़ या रेगुलरली, ये सब है। वैसे आम आदमी के बीच जो उतना हाइप नहीं है अभी तक हिंदी में। आफ्टर रिलीजिंग जब लोगों से अच्छा सुनेंगे, रिव्यू अच्छा आएगा, लोग कुछ चर्चा करेंगे, तो हो सकता है कि बाहुबली को पार कर जाए। क्योंकि मास्टरपीस भाई बनता है तो दस साल पंद्रह साल के लिए एक बार बनता है, उसके बाद फिर कोई टूटता है। हो सकता है बाहुबली का तोड़ दे या ना तोड़े हो तो भगवान ही जाने, ऊपर वाला ही जाने। हो सकता है राजामौली खुद एक दिन तोड़े या कोई अदर्स डायरेक्टर तोड़े, ये तो रिलीज़ के बाद पता चलेगा। चलिए देखते हैं आपको कैसा लगा ट्रेलर, जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद है तो आप लाइक करो, कमेंट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।